अरे माँ जी, जल्दी चलिए, देखिए आपके घर के बाहर एंबुलेंस आई है। गायत्री भागती हुई दरवाजे पर आती है। तभी उसकी बहू चांदनी को एंबुलेंस से बाहर लाया जाता है। हे भगवान, ये मेरी बहू को क्या हो गया?
एक्सीडेंट हो गया माँ जी।
अरे लेकिन ये कैसा एक्सीडेंट है? चोट तो कहीं नजर नहीं आ रही।
अरे माँ जी, दिमाग में अंदरूनी चोट लगी है और ये अपनी याददाश्त खो बैठी है।
हैं? मेरी बहू याददाश्त खो बैठी है, अब क्या होगा?
आप फिक्र मत करिए, बस इनका अच्छे तरीके से ख्याल रखिए। मैंने दवाइयां दे दी हैं, अब मैं चलता हूँ।
अगले दिन। अब तेरी तबीयत कैसी है बहू? बहू? किसकी बहू? हम भैरवगढ़ के ठाकुर विक्रम सिंह की बेटी रूपवती हैं। हम एक राजकुमारी हैं और तुम हमारी दासी हो बुढ़िया। अरे बेटा विशाल, बहू कैसी बहकी बहकी बातें कर रही है।
अरे कुछ मत पूछो माँ, रात को मुझसे अपने पैर दबवा रही थी। सर पर चोट लगने की वजह से इसका दिमाग पूरी तरह खराब हो गया है और ये अपने आप को राजकुमारी समझ रही है।
तभी वहां चांदनी आ जाती है। तुम दोनों यहाँ क्या खुसुर फुसुर कर रहे हो? कहीं तुम दोनों मिलकर हमारे खिलाफ कोई षड्यंत्र तो नहीं रच रहे हो? हम तुम्हारा सर तलवार से उड़वा देंगे, समझे?
हम तो आपके सेवक हैं, भला हमारी इतनी हिम्मत। <laughs> कहिए, आपने यहाँ हॉल में आने का कष्ट कैसे किया?
हमें बहुत भूख लगी है। ए दासी, जल्दी से हमारे लिए भोजन का प्रबंध करो। आज हम शाही कबाब खाएंगे। विशाल अपनी माँ को चांदनी की बात मानने के लिए इशारा करता है। ठीक है राजकुमारी जी, मैं अभी आपके लिए भोजन लेकर आती हूँ। इस तरह विशाल और उसकी माँ ना चाहते हुए भी चांदनी की जी हजूरी में लगे रहते हैं।
लाओ माँ, जल्दी से मेरा टिफिन दो, मुझे देर हो रही है।
अरे ठहर जा, जरा दम तो लेने दे मुझे। सारे घर का काम मुझे अकेले को करना पड़ता है। तेरी बीवी तो राजकुमारी बनी बैठी है, सारा दिन हुक्म चलाती रहती है।
अरे माँ, मेरा भी तो यही हाल है। फिलहाल तुम मेरा टिफिन दे दो, मैं चला।
रुको, कहाँ जा रहे हो?
अरे मर गया रे, ये कहाँ से आ धमकी?
आज हमारा जुहू चौपाटी घूमने का मूड है और हमें अपने लिए नई साड़ियाँ भी खरीदनी है। चलो जल्दी से अपना वाहन निकालो और हमें ले चलो।
अरे अब तो मैं गया काम से। अगर आज मैं वक्त पे ऑफ़िस नहीं पहुँचा तो मेरा बॉस मुझे नौकरी से निकाल देगा।
मरता क्या न करता। आखिरकार विशाल चांदनी को घुमाने ले जाता है और चांदनी अपने लिए ढेर सारी शॉपिंग भी करती है। ए दासी, टीवी पर कपिल शर्मा के आने का समय हो गया है, जल्दी से टीवी शुरू करो। अरे वाह, कपिल शर्मा तुझे याद है, बाकी कुछ याद नहीं। बहू तू तो बड़ी चालू लगती है, अपने फ़ायदे की हर चीज़ तुझे याद रहती है। मैं तो तेरी इस अजीब बीमारी से परेशान हो गई हूँ। अगले दिन, अरे डॉक्टर साहब, आप इतने दिन से मेरी बहू का इलाज कर रहे हैं, लेकिन उसकी बीमारी तो सुधरने के बजाय और बढ़ती जा रही है।
अरे माँ जी, ये दिमागी बीमारी है, बेचारी की याददाश्त चली गई है, वापस आने में थोड़ा वक्त तो लगेगा ही ना।
गायत्री डॉक्टर से बात कर ही रही होती है कि तभी उसकी पुरानी सहेली शीला वहाँ आ जाती है। शीला को देख अचानक डॉक्टर घबरा जाते हैं।
अच्छा माँ जी, मुझे एक मरीज़ को अर्जेंट देखने जाना है, मैं चलता हूँ।
ये कौन था? अरे अब क्या बताऊँ शीला, एक एक्सीडेंट भी मेरी बहू की याददाश्त चली गई है। ये डॉक्टर उसका इलाज कर रहा है। <laughs> ये डॉक्टर कब से बन गया? अरे ये तो चमन पान वाले का लड़का है, सारा दिन नौटंकी करता रहता है। अच्छा तो ये बात है, अब मैं समझी। मेरी बहू और ये पान वाले का लड़का दोनों मिलकर मुझे बेवकूफ़ बना रहे थे। चल तू मेरे साथ। गायत्री शीला को एक बड़ा सा डंडा हाथ में देकर अपनी बहू चांदनी के कमरे में ले जाती है। बहू, ये मेरी सहेली है, एक डॉक्टर है। इसने तेरे जैसे न जाने कितनों का इलाज दो मिनट में कर दिया है। इसका कहना है कि सर पर जहाँ चोट लगी हो, अगर उसी जगह दोबारा किसी बड़े डंडे से ज़ोर से मारा जाए, वापस आ जाती है। <laughs> देख, हम डंडा भी लाए हैं। अपनी सास की बातें सुनकर और हाथ में बड़ा डंडा देख चांदनी घबरा जाती है। अरे बाप रे, मैं तो फंस गई। इस डंडे की एक बार की वार से ही मैं तो चारों खाने चित हो जाऊँगी। अब क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ? लेकिन गायत्री, डंडा सर पर ठीक उसी जगह लगना चाहिए जहाँ चोट लगी है। अरे तू चिंता मत कर, दो चार बार मारूँगी तो एक बार तो सही जगह लग ही जाएगा ना। <laughs> चल बहू, तैयार हो जा।
अरे नहीं नहीं माँ जी, मुझे मत मारिए। दरअसल घर के काम करने से बचने के लिए मैंने ये सब नाटक किया था। मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं कान पकड़ती हूँ। दोबारा ऐसी गलती कभी नहीं करूँगी।
शर्मा जी को कई लोग कंजूस समझते हैं। हालाँकि वो हमेशा ही सेविंग्स की बात करते रहते हैं, पर कंजूस तो वो बिल्कुल भी नहीं है। उनकी सैलरी पूरी वो अपने परिवार पर खर्च कर देते हैं और जो कुछ बचता है उसे बैंक में जमा कराते हैं। उनके घर वाले और दोस्तों के बार बार बोलने के बावजूद भी वो खुद के लिए कुछ नहीं खरीदते। धीरे धीरे सबने बोलना ही छोड़ दिया। सिर्फ़ उनकी बेटी श्रेया अभी भी उन्हें इस चीज़ पर टोकती है। अच्छा सुनिए, आज आप ना बाहर जाएँगे ना तो मेरे लिए एक नई कढ़ाई ले आएगा ये वाली जल के काली हो गई है।
ऑफ़िस से लौटते वक्त ले आऊँगा, ठीक है?
और खुद के लिए भी थोड़े नए कपड़े ले लो पापा। कब तक वही छह जोड़ी कपड़े और ये पुरानी अटैची लेकर घूमोगे? पार्टी शादियों में पहनने के लिए भी आपके पास कुछ नहीं है पापा।
अरे पैसे क्यों फालतू में खर्च करने हैं? ये कपड़े ठीक तो है, और पार्टीज़ और शादियों में वो मुझे बुलाते हैं, ना कि कपड़ों को।
देखा श्रेया, तुझे बोल बोल के थक गई हूँ, तेरे पापा को कोई नहीं समझा सकता।
श्रेया, तुम्हें कुछ चाहिए तो बताओ, ले आएँगे, ठीक है? मुझे फ़िलहाल किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
श्रेया की बहुत कोशिश करने के बावजूद भी शर्मा जी को वो समझा नहीं पाती, पर वो हार मानने वालों में से नहीं है। उसको समझ में नहीं आता कि क्या किया जा सकता है और वो इस बारे में अपने दोस्तों से बात करती है। यार, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूँ कि पापा थोड़ा खर्च खुद पर भी तो कर ले। अरे, ये तो अजीब है। एक आदमी इतनी मेहनत करके पैसे कमाता है पर खर्च नहीं करता। तूने अंकल से जिद करके देखा क्या? हाँ यार, सब करके देख लिया। मैं उनसे अगर गाड़ी भी मांग लूँ ना तो मेहनत करके वो भी मुझे ला देंगे। पर परसों मैंने उनके लिए अस्सी रुपए की आइसक्रीम मंगवाई थी तो उनके
अरे सुनना, मेरे पास एक आइडिया है, पर उसके लिए थोड़ी मेहनत और थोड़ी एक्टिंग करनी पड़ेगी। तू रेडी है क्या ये सब करने के लिए?
हाँ हाँ ठीक है, तेरा आइडिया भी ट्राई करके देखते हैं ना। श्रेया और उसके दोस्त एक प्लान बनाते हैं। प्लान की तैयारी भी कर ली जाती है। अब बस बारी है श्रेया की। प्लान को पूरा उसे ही तो करना था। अगली सुबह जब शर्मा जी बाथरूम में नहा रहे होते हैं, ऑफ़िस जाने से पहले शर्मा जी के बॉस का फ़ोन आता है, जो कि श्रेया उठाती है। शर्मा जी के बाथरूम से निकलते ही श्रेया उन्हें बताती है, पापा, आपके बॉस का फ़ोन आया था। वो आपको किसी मीटिंग के लिए राज होटल में बुला रहे हैं।
क्या राज होटल? वो तो बहुत महँगा है।
हाँ और उधर का एक ड्रेस कोड है। आप कुछ भी पहनकर उस होटल में नहीं जा सकते पापा।
अच्छा।
हाँ चलिए मैं आपको लेकर चलती हूँ कपड़े लेने। या शर्मा जी को शहर के एक जाने माने टेलर के पास ले जाती है, जहाँ वो उन्हें समझाती है कि राज होटल में जाने के लिए उन्हें सूट, कोट, जूते, बेल्ट सब चाहिए। वहाँ वो अपनी चप्पल पहनकर नहीं जा पाएँगे। शर्मा जी थोड़े डरे डरे से कपड़े सिलेक्ट करते हैं और फाइनली जब सिलेक्ट हो जाता है, तब शर्मा जी को उनके बॉस का फिर से कॉल आ जाता है।
अब जी सर, मैं बस आज की मीटिंग के लिए कपड़े ही खरीदने आया था सर। जी सर, वही मीटिंग जिसके बारे में आपने बोला था होटल राज में। क्या आपने कोई कॉल नहीं किया ऐसा? ठीक है सर, मैं यहाँ से जल्दी से निकलकर ऑफ़िस पहुँचता हूँ सर। जी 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 ठीक है सर।
श्रेया का झूठ पकड़ा गया था और उसका प्लान फेल हो गया था। शर्मा जी ने लगभग सारे नए कपड़े खरीद ही लिए थे, पर वो पैसे देने से खुद को रोक लेते हैं उनके बॉस के फ़ोन के बाद और वो श्रेया की तरफ़ पलटते हैं।
हाश, इतने सारे पैसे बच गए। आज तुम्हारे झूठ की वजह से इतना बड़ा खर्चा हो जाता मेरा। वो तो अच्छा हुआ कि बॉस का फ़ोन आ गया और मैं बच गया।
पर पापा, आप कितने हैंडसम लग रहे हो, एकदम gentleman. श्रेया की बात सुनकर शर्मा जी आईने की तरफ़ पलटते हैं। खुद को सूट कोट में देखकर वो भी हल्का सा मुस्कुराते हैं और कैशियर को जाकर पैसे दे देते हैं।
ठीक है, तुम कहती हो तो इस बार ले लेता हूँ, पर सिर्फ़ तुम्हारे कहने पर और सिर्फ़ इस बार।
अगली बार आप खुद ही के कहने पर खरीद लेना तो मुझे इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी पापा।
हेलो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।
हेलो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा? लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी।